बेबी मामा टीवी हाथी और बकरी की कहानी एक जंगल में एक हाथी और एक बकरी रहते थे, दोनों बहुत पक्के दोस्त थे, दोनों साथ में मिलकर हर दिन खाने की तलाश करते और साथ में ही खाते थे एक दिन दोनों खाने की तलाश में अपने जंदल से बहुत दूर निकल गए, वहां उन्हें एक तालाब दिखाई दिया, उसी तालाब के किनारे एक बेर का पेड था. बेर का पेड देखकर हाथी और बकरी बहुत खुश हुए, वहां दोनों बेर के पेड के पास गए, फिर हाथी ने अपनी सून से बेर के पेड को जोर से हिलाया और जमीन पर धेर सारे पके हुए बेर गिरने लगे, बकरी जल्दी जल्दी गिरे हुए बेरों को इखथा करने लगी. सयोगवश उसी बेर के पेड़ पर एक चिडिया का घोसला भी था. जिसमें चिडिया का एक बच्चा सो रहा था और चिडिया दाने की खोज में कहीं गई हुई थी. बेर का पेड़ जोर से हिलाने के कारण चिडिया का बच्चा घोसले से बाहर तालाब में गिर पड़ा और डूबने लगा चिडिया के बच्चे को डूबता हुआ देखकर उसे बचाने के लिए बकरी तालाब में कूद गई लेकिन बकरी को तैरना नहीं आता था इस वज़ह से वह भी तालाब में डूबने लगी बकरी को डूबता हुआ देखकर हाथी भी तालाब में कूद गया और उसने चिडिया के बच्चे और बकरी दोनों को डूबने से बचा लिया इतने में चिडिया भी वहाँ पर आ गई थी और वहाँ अपने बच्चे को सही स्लामत देखकर बहुत खुश हुई उसने हाथी और बकरी को इसी तालाब और बेर के पेड़ के पास रहने के लिए कहा कब से हाथी और बक्री भी चिडिया के साथ उस बेर के पेड़ के नीचे रहने लगे कुछ ही दिनों में चिडिया का बच्चा बड़ा हो गया चिडिया अपने बच्चे के साथ जंगल में घूम कर आती थी और हाथी और बक्री को जंगल में किस पेड़ पर फल लगे हैं, इसकी जानकारी देती थी, इस तरह हाथी, बक्री और चिडिया मजे में रहते और खाते पीते थे. कहानी से सीख हमें किसी का बुरा नहीं करना चाहिए, अगर हमारी गलती से किसी को परेशानी होती है, तो उस गलती को सुधारना चाहिए और मनमुटाव दूर करते हुए एक दूसरे की मदद करनी चाहिए. अगर आपको हमारी हिंदी कहानी पसंद आई तो कृप्या लाइक करें, शेर करें और हमारे यूट्यूब चैनल बेबी मामा टीवी को सब्सक्राइब करें धन्यवाद